वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे rna के बारे में। rna kya hai? Ribonucleic acid. rna और dna किसके Types हैं? Nucleic Acid के। अब इनमें क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड होता है, जो कि जो कि तीन Types का होता है न्यूक्लियोटाइड। एक होता है pentose sugar, pentose sugar, phosphate group और नाइट्रोजनस बेस। अब इन तीनों के बारे में हम पिछले लेक्चर में पढ़ के आए हैं। तो rna का मेनली काम क्या होता है? rna का काम होता है dna से इंफॉर्मेशन लेगा, dna से इंफॉर्मेशन लेके उसको क्या करेगा, फिर डिकोड इंफॉर्मेशन करेगा, डिकोड करेगा, डिकोड इंफॉर्मेशन। अब rna की dna की तरफ से जो इंफॉर्मेशन इसके पास आएगी उसको रीड करेगा, रीड करेगा उसको, उसको क्या करेगा, रिसीव करेगा, उसको फिर डिकोड करके प्रोटीन सिंथेसिस करवाएगा। rna का मेन मकसद क्या है? प्रोटीन सिंथेसिस, नए सेल्स बनाता है। rna क्या करता है? नए सेल्स बनाता है। rna क्या राइबोस शुगर से बना हुआ है। dna क्या है? डीऑक्सी राइबोस शुगर से बना हुआ है। अब डी डीऑक्सी क्यों कहते हैं? डीऑक्सी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें ऑक्सीजन रिमूव होगी। अब पेंटोज शुगर का देख लेते हैं कोई मिसाल। ये देखें, ये carbon number one, carbon number two, number carbon three, number ये नहीं है का इधर होगी ऑक्सीजन, ये कार्बन नंबर फोर, ये कार्बन नंबर फाइव। इस ग्रुप में ओ एच अटैच होगी rna के स्ट्रक्चर में। इधर भी क्या होगा, O H O H attach होगी। अब dna में क्या होगा, ये ऑक्सीजन नहीं होगी क्योंकि डीऑक्सी मतलब ऑक्सीजन उसमें रिमूव होती है। अब rna की स्ट्रक्चर क्या है, इधर हम साफ स्ट्रक्चर इसकी बनाते हैं, इधर हाइड्रोजन, ठीक है, इधर ऑक्सीजन, इधर भी क्या है ओ एच ग्रुप, इधर भी ओ एच ग्रुप। इधर क्या होगा, ये कार्बन होगा, carbon one, carbon two, carbon three, carbon four, carbon five. मतलब इसमें क्या होगा, पेंटोज शुगर। पेंटोज शुगर किसे कहते हैं हम? फाइव कार्बन को हम पेंटोज शुगर कहते हैं। अब इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, इसके स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ेंगे अभी। rna की स्ट्रक्चर होती है सिंगल स्ट्रैंडेड। जैसे dna की स्ट्रक्चर क्या थी, डबल स्ट्रैंडेड, ऐसे ही rna की स्ट्रक्चर क्या होती है, सिंगल स्ट्रैंडेड। इधर उसमें फिर बेसिस अटैच होती हैं। अब वो बेसिस कौन कौन से हैं, rna के बेसिस हैं सेम होते हैं dna के वाले, सिर्फ और सिर्फ एक थायमाइन की जगह पे क्या होता है, uracil, Addenine, cytosine, guanine अब dna में क्या होता है? थायमीन। इसमें क्या होगा? rna में uracil, uracil. अब नाइट्रोजनस बेस क्या होता है? ये स्ट्रक्चर को, दो स्ट्रक्चर्स को जो है ना पकड़े रखता है, उसको हम कहते हैं नाइट्रोजनस बेस। अब ये उसके बेसिस हैं, Addenine, cytosine, guanine और uracil. अब जो किसी सेल में खराबी होगी वो किसकी खराबी होगी? rna की, क्योंकि rna उसको सही इंफॉर्मेशन डिकोड ना कर सका, उसकी वजह से जो है ना उसमें डिफ़ॉल्ट आ गया। अब dna क्या होता है? dna मोर स्टेबल होता है, rna क्या होता है? लेस स्टेबल होता है। dna की हाफ लाइफ भी ज़्यादा होती है और rna की हाफ लाइफ कम होती है, लेस हाफ लाइफ। होप आपको rna के बारे में समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।